एक बार फिर से आप सबका स्वागत है singh auto zone के नए एपिसोड में। काफी दिनों से कमेंट आ रहे थे कि सर एक जो बायकॉट चाइना मूवमेंट चल रहा है या जो चाइनीज प्रोडक्ट है, इनके जो ऑटो कंपनीज है एमजी मोटर्स या जो अपकमिंग great wall motors, उन पर कुछ अपडेट दीजिए, कोई नई बात है तो आप शेयर कीजिए। तो बिल्कुल मैं कई दिनों से सर्च कर रहा था, मेरी आदत है जब तक मेरी तसल्ली नहीं होती, मेरी सर्च पूरी नहीं होती, मैं वीडियो को अपलोड नहीं करता हूं। तो आज स्पेशली संडे है तो संडे स्पेशल हम इसको हम कह सकते हैं चाइना रिलेटेड सारा रहेगा। स्टार्ट विद ऑटो कंपनीज, उसके बाद जो अदर्स प्रोडक्ट है इनके, चाहे स्मार्ट टीवी है, फोन है, इनमें से कौन कौन सी कंपनीज चाइनीज है, कौन सी इंडियन है, अदर, वो सब हम क्लैरिटी करेंगे। तो उस दौरान सर्च के दौरान एक और बड़ी नई बात निकल कर आई है जिस पर मेरा पहले कभी ध्यान नहीं गया था। वो ये था, पहले इस पर बात कर लेते हैं फिर हम उसके बाद आगे कंटिन्यू करेंगे सारा सिस्टम। वो ये था कि जो जीएम जनरल मोटर्स जो कि इंडिया से पैकअप करके चले गई, हम सब जानते हैं। इंडिया में इनके दो प्लांट थे, पहला हलोल गुजरात में जिसको इन्होंने एमजी मोटर्स को बेचा है, दूसरा है तालेगांव महाराष्ट्र जो कि भी हाल में ही great wall motors ने जिसको खरीदा है। अब बात यह है कि कई कंपनीज ट्राई कर रही थी इस प्लांट लेने के लिए, बट स्टिल जीएम ने दोनों ही प्लांट इन चाइनीज कंपनी को दिए हैं। उसका रीजन जो है, बड़ा जो रीजन अब जो इस सर्च के दौरान सामने निकल कर आ रहा है कि जो एमजी मोटर्स है, हेक्टर जो इंडिया में सेल हो रही है, same model same copy paste China, Thailand, कई कंट्रीज में जो शेवरोलेट कैप्टिवा, इस मॉडल का नाम आप इसको सर्च कर सकते हो, शेवरोलेट कैप्टिवा, जो कि ज्वाइंट वेंचर है SAIC, जो कि चाइना की सबसे बड़ी ऑटो कंपनी है और सीधा गवर्नमेंट ऑफ चाइना के अंडर है। हम सब जानते हैं कि जीएम मोटर्स को SAIC ने ही खरीदा था, जीएम जो कि, माफ कीजिए, एमजी मोटर्स को SAIC ने खरीदा था। एमजी मोटर जो कि बेसिकली यूके ब्रांड है, ब्रिटिश ब्रांड है, लेकिन SAIC ने इसको टेक ओवर किया है। अब क्योंकि SAIC direct government of China के अंडर है तो हम कह सकते हैं कि ये टेक ओवर एक ऑटो कंपनी ने नहीं किया था, ये टेक ओवर चाइनीज गवर्नमेंट ने किया था। इस बात को समझिए, ये बहुत बड़ा फर्क है। खैर आगे बढ़ते हैं हम। शेवरलेट कैप्टिवा जो कि ज्वाइंट वेंचर से चाइना और कई कंट्रीज में, एशियन कंट्रीज में सेल हो रहा है, SAIC और जनरल मोटर्स, यहाँ बड़ा इनका आपस में ज्वाइंट वेंचर है, बड़ा अच्छे से इनका आपस में बिजनेस चलता है। यही रीजन है कि इन्होंने जीएम ने SAIC को कहने पर दोनों प्लांट चाइनीज कंपनी को दिए हैं। एक तो एमजी मोटर्स ऑलरेडी जो SAIC के अंडर है, दूसरी great wall motors वो भी चाइनीज है। तो बिल्कुल उसके लिए भी जो आई एम श्योर कि ये सब SAIC ने ही की वजह से ही दोनों प्लांट यहाँ चाइनीज कंपनी को गए हैं। अब आते हैं हम एमजी मोटर्स पर। जैसे मैंने बताया कि mg hector का जो शेप है, डिजाइन है, same copy paste Chevrolet Captiva, जैसे कि आप इन फोटोज में देख रहे हो, चाइनीज और कई एशियन कंट्रीज में बिकती है, थाईलैंड में आप देख सकते हैं इसका फ्रंट बैक इंटीरियर सब as it is MG Hector जैसा है। एक और कंपनी बाउजुन, बाउजुन 530 एसयूवी है, आप इसको भी सर्च कर सकते हो जैसा कि इन फोटोज में है। ये भी सेम SAIC और जीएम का ज्वाइंट वेंचर है और चाइना में सेल होती है, सेम कॉपी पेस्ट है। बेसिकली कह सकते हैं ये कॉपी पेस्ट प्रोडक्ट है mg hector जिसको हम कह रहे हैं। कई इस पर कंट्रोवर्सी हुई इंडिया में स्टार्टिंग में, सबसे बड़ी थी वो थी डोंकी कार। ये क्या था, इसमें क्या दिक्कत थी? ये थे मिस्टर विशाल पंचोली उदयपुर से, इनकी गाड़ी 1600 किलोमीटर चलने के बाद ही क्लच प्लेट इनकी में दिक्कत आ गई थी काफ़ी ज़्यादा। एजेंसी में गए, वहाँ दिखाया, बट कोई सेटिस्फाई नहीं मिला, उन्होंने इसको चेंज करके नहीं दिया। जब कहीं से कोई बात नहीं बनी तो आखिरकार इन्होंने ये कदम उठाया कि गधे से गाड़ी को खिंचवाया और उसके चारों तरफ बैनर लगाए कि it's a donkey car, आप इसको मत खरीदिए। तो ये ओवरऑल ये था। इसके अलावा कई अक्सर वो भी हमें सुनने में आता रहा है कि कभी इनकी छत टपक रही है, या एक फायर इंसिडेंट के बारे में भी आप जरूर सुना होगा, वो भी एक बड़ा कंट्रोवर्सी रही थी। नई गाड़ी थी, नई गाड़ी में फायर लगना एक बहुत बड़ी बात है, उसके जो लूप होल्स है उसमें कमी पेशी है, उसे पता हमें चलता है। अब हम बात करते हैं great wall motors के बारे में। Great wall motors Chinese company है, बिल्कुल जनरल मोटर्स का सेकंड प्लांट तालेगांव महाराष्ट्र में इन्होंने खरीदा है और हाल में ही एमयू साइन किया गया है महाराष्ट्र गवर्नमेंट के साथ 3000 करोड़, तकरीबन वन मिलियन, वन बिलियन का आसपास इन्वेस्ट करने की कंपनी बात कर रही है। छिहत्तर सौ करोड़ बनता है। कोई भी सरकार चाहेगी कि बिल्कुल इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट उनके स्टेट में आए, उससे काफ़ी रोजगार, जॉब्स वगैरह क्रिएट होती है। तो अब काफ़ी प्रेशर आ रहा है महाराष्ट्र गवर्नमेंट पर कि इस एमयू को कैंसिल किया जाए। इतना मुश्किल नहीं है, देखते हैं क्या निकल कर आता है, जो भी होगा आपके साथ शेयर करूंगा। अब आगे बढ़ते हैं, जैसा आपको मैं बता चुका हूं कि क्यों जनरल मोटर्स ने दोनों प्लांट चाइनीज कंपनी को दिया है। इसके बाद हम अगर कहें दोस्तों, समझने वाली बात है कि इन हालात में भी चाइनीज कंपनीज इतनी इन्वेस्ट इंडिया में कर रही है, उसके दो रीजन हो सकते हैं। एक तो उनको लगता है कि उनका जो प्रोडक्ट है बेस्ट है दुनिया में, नंबर वन प्रोडक्ट है, इसका कोई टक्कर नहीं होगा, इसलिए इतनी कॉन्फिडेंस के साथ वो इस प्रोडक्ट को लॉन्च कर रहे हैं। दूसरा ये कि उनको लगता है कि इंडियंस जितना मर्जी शोर मचाते रहे, शाउटिंग करते रहे, बाइकॉट चाइना करते रहे, लेकिन वो खरीदेंगे हमारे ही प्रोडक्ट, जो कि साबित भी हुआ है। हाल में जो फ्लैश सेल थी one plus one eight pro smartphone की, दोस्तों पूरी की पूरी flash sale with in minutes खत्म हो गई, सारे उनका जो स्टॉक था बिक गया। और कहीं ना कहीं चाइना I think इस बात को समझता है कि ये शोर जरूर मचाएंगे लेकिन खरीदेंगे चाइना का माल। तो मैं इस बात को मानता हूं कि शायद जो दूसरा पॉइंट था कि उनको लगता है कि इंडियन शोर मचाएंगे लेकिन खरीदेंगे चाइना का माल, उसलिए इसीलिए वो इतनी इन्वेस्टमेंट आज भी इस माहौल में भी वो इंडिया में करने की हिम्मत रख रहे हैं। कमी हमारी है, सीधी सी बात है। आगे बढ़ते हैं, इनके अदर्स प्रोडक्ट हम पहले स्टार्ट करते हैं इनके स्मार्ट टीवी के साथ। कई मॉडल है मार्केट में, टीसीएल, टीसीएल एक चाइनीज कंपनी है, सैमसंग, नोकिया, सोनी, एलजी, ये सब जानते हैं कि चाइनीज, जापानीज और कोरियन कंपनीज है। पैनासोनिक, जापानीज, मी के टीवी, ये बिल्कुल तिरुपति में इनका मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है। मैन्युफैक्चरिंग प्लांट तो कुछ नहीं दोस्तों, ये जितना भी smart TV, laptop, phone India में बन रहे हैं, ये सब असेंबल हो रहे हैं। ये मेक इन इंडिया है, मेड इन इंडिया नाम की कोई भी चीज इंडिया में नहीं है। कोई एक दो प्लांट हो सकते हैं, बट मैं नाइन्टी परसेंट यहां पर असेंबलिंग हो रही है, आप उसको मेड इन इंडिया नहीं कह सकते, वो मेक इन इंडिया है। बहुत फर्क है, इस बात को समझिए। मैंने, मैंने खुद वू का टीवी लिया है, उसको पहले ये मैंने, मैंने इंडियन कंपनी सोचकर ही लिया था, बट अब जो सर्च किया है प्रॉपर तो बिल्कुल ये भी असेंबल ही कर रहा है। सब चाइना, कोरिया, ताइवान, वहां से इनके पार्ट्स बनकर आते हैं। इंडिया एक असेंबलिंग हब है, ना कि एक मैन्युफैक्चरिंग हब। आगे बढ़ते हैं, इसके अलावा मी टीवी, वो भी चाइनीज है, वन प्लस वन चाइनीज है।
लैपटॉप कई कंपनी में आते हैं, डेल, एचपी ये यूएसए की कंपनीज है, लिनोवो ये चाइनीज लैपटॉप है, इसके अलावा एसर, आसूस ये ताइवान की कंपनीज है। अगर हम स्मार्टफोन्स की बात करें, Mi, Realme, Oppo, Vivo, one list बहुत लंबी है, हुआई, ये सब चाइनीज कंपनी है। यहाँ पर इंडियन कंपनीज कुछ थी स्टार्टिंग में, लावा, कार्बन, माइक्रोमैक्स, ये सब अब कंपटीशन से हट गई है। बट जो सुनने में जो नया अपडेट है, आपके मतलब का होगा अपडेट दोस्तों, कि जो अपडेट नया है कि ये कंपनीज दोबारा से, जो इंडियंस थी माइक्रोमैक्स, लावा, कार्बन, ये दोबारा से अपने प्रोडक्ट लॉन्च करने की प्लानिंग है, क्योंकि जो माहौल है एंटी चाइना, ये उसका बेनिफिट उठाना चाहती है। अच्छी बात है, मौका है, इनको दोबारा से मार्केट में आना चाहिए और बिल्कुल प्रोडक्ट अच्छे होंगे तो हम जरूर खरीदेंगे, क्यों नहीं खरीदेंगे। आगे बढ़ते हैं। एक और बात है जो आपको शायद नहीं पता होगा कि Realme, Oppo, Vivo, one plus one, ये सभी एक ही कंपनीज के अंडर है, ये एक ही कंपनीज के सब ब्रांड है और वो कंपनी का नाम है B B K electronics. Chinese company है, आपने इसका नाम शायद आज से पहले कभी नहीं सुना होगा। B B K electronics, Realme, Oppo, Vivo, one plus one, ये सभी इस सिंगल कंपनी के सब ब्रांड है, उनके अंडर ही आते हैं। और आगे बढ़ते हैं, यहाँ एक और अपडेट था, इस पर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, वो ये था कि ओकिनावा के बारे में जानना चाहते हैं। ओकिनावा electric स्कूटर, बाद में काफी प्रोडक्ट इनके हैं, अच्छे हाई हाई रेंज स्कूट के स्कूटर्स हैं, अच्छी सेल फिगर्स हैं इनकी। बट जानना चाहते हैं काफी व्यूवर्स के ये क्या इंडियन कंपनी है या चाइनीज है या जापानीज, क्योंकि ओकिनावा सुनने में जापानीज लगता है, लेकिन ऐसा नहीं है। मैं अभी इस पर सर्च कर रहा हूं, एक अलग से वीडियो बनाऊंगा और डिटेल के साथ। तो ये था आज का ओवरऑल जो मेरे अपने व्यूज थे, जो मेरी अपनी सर्च थी, मैंने आपके सामने रखा है। उसी के हिसाब से अगर आपको अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब की जरूर कीजिएगा जो फर्स्ट टाइम चैनल पर आए अगर आपको अच्छा लगा तो। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।